हेलो दोस्तों, welcome to my another video इस वीडियो में मैं फिर से बात करने वाला हूँ एस्पूल बॉय टोकेन के बारे में दोस्तों अगर इस से पहले एस्पूल बॉय टोकेन का वीडियो मेरा नहीं देखा है तो आप जा करके प्लेलिस्ट में A School Boy Token का वीडियो देख ले क्योंकि उसमें मैंने A School Boy Token से रिलेटेड सारी जानकारी आपको दिया हुआ है और उसमें आपको पता चल जागा कि A School Boy Token कितना बड़ा प्रजेक्ट है और कितना जादा प्रॉफिटेबल है दोस्तो इस वीडियो में मैं बहुत ही बड़ी खुसकबरी के बारे में बात करने वाला हूँ और वह खुसकबरी यह है कि इसका प्रिसेल स्टार्ट हो चुका है और प्रिसेल में आप देख सकते हैं कि इसका प्रिसेल अगर आप जॉइन करते हैं तो आपको 1-5 महिने के अंदर ही 10 गुना profit देखने को मिलेगा क्योंकि जैसे ही pre-sale खतम होगा तो इसकी listing होगी और listing होते ही जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा join pre-sale to earn 10 into profit after listing कहता है कि अगर आप इसको join करते हैं pre-sale को तो आपको listing होते ही 10 गुना हो जाएगा उसका value तो दोस्तों आप देख लिजिए कि 1-5 महिने के अंदर ही आपका जो है investing जो है वो 10 गुना होने वाला है तो यहाँ कितना जादा profitable है दोस्तों इस video में मैं यह भी बताओंगा कि इसको कैसे buy करना है कहा से buy करना है किस तरीके से buy करेंगे और buy करने आपको कितना profit मिल सकता है अगर आप इसको एक साल तक hold करकर रखते हैं तो आपको कितना profit होने वाला है तो दोस्तों यही सब के बारे में मैं इसमें बताने वाला हूँ तो दोस्तों चली सुरू करते हैं इसमें School Boy Token is an experiment in decentralized finance यह जो है decentralized finance एक experiment करता School Boy Token इस पर और उसके बाद यहां पर दिया हुआ है download white paper यहां पर आप white paper डाउनलोड कर सकते हैं आउनलोड करने के बाद आप इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं क्योंकि इसमें पूरा जानकारी दिया हुआ है साथ ही साथ आप इसके social media platform से भी जूड सकते हैं जैसे Instagram, Twitter और Telegram से भी जूड सकते हैं उसके बाद यहां पर अगर आते हैं तो यहां पर लिखा हुए welcome to school boy token यहां पर आपको अपने trust के बारे में बताता है कि most trusted school boy token है जिसका कि 5% earning जो है वो development team along with quantity kept for social service will be used for providing the education to the poor children therefore helping trust that working with a goal to create society where everyone will be educated and poverty will also to be eradicated another 4% will be used for providing digital education to all government schools यह कहता है कि 5% जो है यह अपने development team पे लगाता है और जो पूर बच्चे हैं उनके लिए काम करता है और इसका जो 4% income है वो यह खास करके government schools में लगाने का काम करेंगे और इनका जितना भी profit है यह खास करके पूर बच्चों में जाएगा और यह एक charity वाला token है जिसमें कि आपको बहुत ही जादा charity होने वाला है इसमें और यह जो charity होने वाला है यह आपके investing से नहीं होने वाला है इसका एक fix point है जैसे कि जितना भी इससे profit होगा तो profitable amount का कुछ percent इसको charity में दिया जाएगा और दोस्तों मैं आपको बता दू कि charity जो होता है खास करके charity वाला token वा बहुत ही जादा आपको profit देता है और इसलिए यही reason है कि इसका जो pre-sale है start हो गया है और यहां बहुत ही जल्दी इसका जो 500 million का target है sale करने का वह बहुत ही जल्दी sale हो जाएगा तो दोस्तों आप अगर late करेंगे तो सायद आपको इसका फायदा नहीं मिल पाएगा तो जितना जल्दी हो सके आप इसको pre-sale में buy कर ले और buy करने के बाद आपको 10 गुना profit मिल जाता है listing के दोरान ही जैसे ही listing होता है तो यह जो है सीधा इसका जो profit है वो 10 गुना हो जाता है और अगर आप इसको hold करके रखते हैं और खास करके साल के अंत तक रखते हैं hold करके तो आपको हो सकता है कि 1000 गुना तक भी profit आपको मिल सकता है तो दोस्तों आप इसमें जाए और प्रेसल को जॉइन करें प्रेसल को जॉइन करके आप जितना भी buy करना साथ है उतना buy कर लें चलिए मैं sort में इसके बारे में और कुछ बता देता हूँ जैसे qualities of schoolboy token इसमें है कि focused in creating link between the finance and charity यह जो है finance और charity के बीच में एक link create करता है और यह जो है गरीब बच्चों में charity करता है उसके बाद है no false promises by using largest quantity like trillion and quadrillion इसका जो है कोई false information नहीं है कि मैं trillion में और quadrillion में इसका deal कर रहा हूँ यह normally millions में है इसका मैं बता दूँगा कितने millions में है developing a online platform where children can give knowledge of trending technologies and crypto industry in initial days यह जो है online platform शुरू करने वाले हैं जिसमें गरीब बच्चों को education मिल सके इसका पढ़ाई हो सके उसके बाद है creating launchpad where young talented students मतलब कि यहाँ पे जितने भी young talented student है जो की खास करके financial crisis के कारण अपने talent को 100 नहीं कर पा रहे हैं वैसे बच्चों के लिए यह जो charitable token है यह काम करता है खास करके जो भी इसमें बच्चे होंगे उन लोगों को काफी मदद होने वाला है और school boy token का आगे tokenomics देखा जाए तो इसका जो public sale है वो 7500 million का है वह बना 7500 million का है और इसका जो pre-sale and promotion के लिए है वो 2500 million है इसका social service 2000 million का है developers के लिए 2500 million और burning के लिए 500 million रखा गया है इसका total जो है वह 15000 million का है और इसमें आपने tokenomics को देख लिया है या इसका graph है उसके नीचे roadmap की बात करें तो concept and design है boundary campaign है pre-sale इसका start हो ही गया है official launch in top exchanges या बहुत ही जल्दी officially top exchanges पर launch होने वाला है audit है cmc listing है coin gecko listing है getting listed on up to three exchanges launching online education platform launching launchpad for talent search reaching five dollars वह अब इसका कहता है कि या जो token है school boy token वह एक school boy token is equal to five dollar बनाने का इनका target है या जो है अगर आप एक token खर दे तो इसका जो value है वह five dollar हो जाए तो आप समझ सकते हैं कितना गुना इसका multiply हो गया है तो दोस्तों यह बहुत ही अच्छा token है खास करके जितने भी charitable token होते हैं वह बहुत ही फायदेमन token होते हैं और यहां से आप देखें यह link दिया हुआ है यहां से आप link को copy करने के बाद आप इसको pre-sell में जाए और यहां से join pre-sell पर click करेंगे click करने के बाद आपको coin tool app open हो जाएगा जैसे ही coin tool app open हो जाएगा आपको यहां पर दिखा देगा कि 499.92 BNB का इसका एक limit है इतना ही यहां प्रिसल में sell कर रहे हैं उसके बाद आप यहां पर देख सकते है 24 गंटे 24 दीन 21 गंटे 26 मिनट बचा हुआ है इसके प्रिसल खतम होने में प्रिसल इंड होने में और यहां पर claim token का option दिया हुआ है आप यहां पर अगर देखे तो इसका जो symbol है SCH है address इसका यहां है और total supply आप देख सकते हैं यहां पर पूरा यहां warning detected दिया हुआ है दोस्तों अगर बात किया जाए इसका इसको buy करने का तो सबसे पहले आपको connect wallet पर click करना है यहां अगर click करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं data mask wallet iam token जितना भी तरह का trust wallet हो गया जितना भी तरह का आप जो भी एप यूज करते हैं उसको आप open कर लेंगे उसके साथ connect कर लेंगे connect करने के बाद आप इसको buy कर पाएंगे और buy करने के बाद जैसे ही a listing होगा आपको 10 गुना profit मिल जाएगा लेकिन अगर आप उसके बाद इसमें जितना दिन तक hold करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका profit बढ़ता जाएगा साथ ही साथ मैं आपको बता दो यहां token lock का भी system दिया हुआ है आप यहां पर token lock भी कर सकते हैं और token lock करने से आपका जो भी है यहां काफी ज़्यादा security सो करता है token lock का option तो आप यहां से token lock भ token एक बहुत ही बहतरीन project है आप इसमें अगर invest करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा profit देखने को मिलेगा खास करके प्रिसल के बाद तो आपका 10 गुना profit हो जाएगा तो सबसे पहला तो यही बात है कि जैसे ही हम प्रिसल जॉइन कर लेते हैं कुछ ही दिन बाद जैसे क एक डेड़ महीने बार आपका लिस्टिंग शुरू हो जाएगा और जैसे ही लिस्टिंग शुरू हो जाएगा तो आपको 10 गुना profit मिल जाएगा लेकिन मेरा सलाह माने तो आप इसको hold करके रखेंगे तो आपको यह 1000 गुना तक profit दे सकता है और यहाँ पर मैं एक बार फिर अब तू थ्री एक्षेंजेस या तुरंत ही तीन एक्षेंजेंजों पर लिस्ट होने वाला है उसके बाद इसका खुद का लॉंचिक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एजुकेशन आने वाला है तो आप इसका ऑनलाइन जो एजुकेशन है यहाँ सुरू करने वाला है जो कि 55-Dollar बनाने का टार्गेट और यहाँ पर आप इसको कॉपी कर लेंगे यहां से कॉपी करने के बाद मैंने आपको बता ही दिया है कि यहां पर फिर से आप देख लीजें कि यहां करेंगे क्लिक करने के बाद हम लोग यहां क्वाइन टूल एप ओपन हो जाएगा क्वाइन टूल एप ओपन होने के बाद हम लोग यहां पर आ जाएंगे यहां पर आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा यहां से आपको देखिए रिमेनिंग लिमिट दिया यहां से buy कर दीजे और buy करने के बाद आप इसको hold करते रहिए जितना भी hold करेंगे आपको जब भी मन करेगा आपको लगे कि बहुत जादा profit है तो आप इसमें invest करें इसमें जिस तरीके से भी आप चाहें आप इसका knowledge इसके social media platform से भी ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों यहां एक जानकारी थी schoolboy token के बारे में इसके pre-sell के बारे में तो आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें comment box में बता सकते हैं तो चलिए आज के लिए बस इतना ही अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद